Welcome दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel the mentor में। ये सेवन्थ वीडियो है U.P. SPECIAL का। अगर आपने पहले की वीडियोस मिस कर दी है तो डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक है, आप जाकर देख सकते हैं। वीडियो से आपको कोई भी नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं है, मैं हर वीडियो में यही बताता हूँ। डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा हमारा, वहाँ से आपको पीडीएफ मिल जाएगी। आइए स्टार्ट करते हैं। 220 क्वेश्चन है आज के वीडियो का पहला क्वेश्चन। उत्तर प्रदेश में सिंचाई का पहला कार्यालय कहाँ खुला था? सहारनपुर, जो कि 1823 में खुला था। और दोस्तों मैं बता दूं, सहारनपुर जो है वो नॉर्थ मोस्ट डिस्ट्रिक्ट है उत्तर प्रदेश का। 221, उत्तर प्रदेश की सबसे पुरानी नहर कौन सी है? पूर्वी यमुना नहर। 223, पूर्वी यमुना नहर कहाँ से निकलती है? सहारनपुर के फैजाबाद नामक स्थान से। 224, आगरा नहर कहाँ से निकली है? ओखला नामक स्थान से, यमुना के दाएं किनारे से निकली है ये। आगरा नहर किन किन राज्यों से होके गुजरती है? दिल्ली, उत्तर प्रदेश, हरियाणा और राजस्थान, चार राज्यों से। 226, ऊपरी गंगा नहर कहाँ से निकाली गई है? हरिद्वार से, जो कि अठारह सौ चौवन में निकाली गई थी, गंगा के दाएं किनारे से। निचली गंगा नहर कहाँ से निकाली गई है? नरौरा से। इसके किनारे उत्तर प्रदेश का एकमात्र परमाणु विद्युत संयंत्र भी स्थित है। 228, उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी नहर प्रणाली कौन सी है? शारदा नहर प्रणाली। 229, शारदा नहर कहाँ से निकाली गई है? पीलीभीत के वनवासा नामक स्थान से। 230, शारदा नहर कौन सी नदी से निकाली गई है? काली नदी से। बेतवा नहर कहाँ से निकाली गई है? परीक्षा नामक स्थान से। 232, बेतवा नहर कौन सी नदी से निकाली गई है? बेतवा नदी से। गुरुसराय नहर और मंदर नहर कहाँ से निकाली गई है? माता टीला बांध से, जो कि बेतवा नदी पे बना है। 234, हथनी कुंड बैराज कौन सी नदी पर निर्मित है? यमुना नदी। इसका एक अन्य नाम भी है ताजेवाला बैराज। हथनी कुंड बैराज किन किन राज्यों की संयुक्त पेयजल परियोजना है? तो ये राजस्थान, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और दिल्ली की है। 236, गंगा जल परियोजना कहाँ पर निर्मित है? दिल्ली नोएडा बाईपास के पास। लवकुश बैराज परियोजना कहाँ पर निर्मित है? कानपुर में। 238, आगरा बैराज परियोजना कौन सी नदी पर निर्मित है? यमुना नदी पर। 240, गोकुल बैराज कौन सी नदी पर निर्मित है? यमुना नदी पर।
मथुरा और आगरा की संयुक्त परियोजना, ठीक है, जो जो गोकुल बैराज है दोस्तों, ये मथुरा और आगरा की संयुक्त परियोजना है। अब देखिए दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग एक बहुत ही खास चीज़ डिस्कस करने वाले हैं। लेफ्ट साइड में नदियों के नाम हैं और राइट साइड में वो शहर हैं जहाँ पर ये नदियाँ बहती हैं, जाती हैं। सबसे पहले देखते हैं गंगा नदी का। ये बिजनौर, हापुड़, नरौरा, कानपुर, उन्नाव, रायबरेली यानी कि इलाहाबाद, वाराणसी, गाजीपुर, बलिया, ये उत्तर प्रदेश के इतने ज़िलों में होती हुई जाती है। यमुना नदी की बात की जाए, वृंदावन, आगरा, इटावा, कालपी जिसे जालौन भी कहते हैं, हमीरपुर, कौशाम्बी, उसके बाद प्रयागराज यानी कि इलाहाबाद। रामगंगा नदी की देखा जाए अगर बात की जाए तो बरेली और मुरादाबाद, राप्ती नदी गोरखपुर, बेतवा नदी हमीरपुर, वरुणा नदी और अस्सी नदी वाराणसी। सरयू या फिर घाघरा नदी, सरयू घाघरा एक ही नदी का नाम है, अयोध्या, लखीमपुर खीरी। सई नदी प्रतापगढ़, सोन नदी सोनभद्र, हिंडन नदी मेरठ गाजियाबाद। गाजियाबाद में हिंडन एयरबेस भी है दोस्तों, ये हिंडन नदी के ही वजह से वहाँ नाम पड़ा है उस एयरबेस का, हिंडन एयरबेस। गोमती नदी लखनऊ, जौनपुर, सुल्तानपुर। दोस्तों गोमती नदी लोगों को सिर्फ लखनऊ याद रहता है, जौनपुर और सुल्तानपुर भी याद रखिए। उत्तर प्रदेश के देखिए प्रमुख मेले हम देखेंगे। कुंभ मेला प्रयागराज इलाहाबाद, सभी जानते हैं, बहुत ही फेमस है, वर्ल्ड फेमस। माघ मेला भी प्रयागराज में हर साल लगता है और कुंभ मेला कुछ कुछ वर्षों पे लगता है। देवा शरीफ मेला बाराबंकी में लगता है। गोविंद साहब मेला अंबेडकर नगर में। देवी पाटन मेला बलरामपुर में। मनकपुर मेला, श्रावणी मेला और कंपिल मेला फारुखाबाद में लगता है। नौचंदी मेला मेरठ में। कालिंजर मेला बांदा में। गोला गोकर्णनाथ मेला लखीमपुर खीरी। नवरात्रि मेला आगरा। ऊंट मेला बटेश्वर, ये आगरा के पास है। ददरी पशु मेला बलिया में लगता है। गढ़मुक्तेश्वर मेला हापुड़ में लगता है। हापुड़ दोस्तों मैं बता दूं दिल्ली के पास पड़ता है। हरिदास जयंती मेला और गुड़िया मेला वृंदावन में लगता है।
सरधना मेला मेरठ में लगता है। सर्वाधिक मेलों का आयोजन मथुरा में होता है दोस्तों, और सबसे कम मेले पीलीभीत में होते हैं। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, बाकी अगले वीडियो में देखते हैं। अगर आपको कुछ वीडियो में कमी लगी तो हमें कमेंट में ज़रूर बताइए, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो भी बताइए। वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। और दोस्तों वीडियो को दो से तीन बार देखिए तो आपको कुछ याद करने की भी ज़रूरत रहे, नहीं रहेगी। इवन जो मैं आपको पीडीएफ बता रहा हूँ वो भी खोलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ओके दोस्तों, thanks for watching.